नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि Stabglue GM1 टेबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है Stabglue GM1 टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और Stabglue GM1 टेबलेट की वज़ से क्या साइड एफेक्स हो सकते हैं और यहां भी डिसकस करेंगे कि Stabglue GM1 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए Stabglue GM1 एक ब्रैंड नेम है Stabglue GM1 टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Stabglue GM1 टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजिशन ग्लिमेपिराइड और मेटफोर्मिन होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली Stabglue GM1 टैबलेट को लेने की सला दे सकता है Stabglue GM1 टैबलेट का उप्योग टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है Stabglue GM1 टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को कम करती है शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़़ से किड्नी डैमेज हो सकती है आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है शुगर लेविल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरन में किया जा सकता है परी डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को नियंतरन में करने के लिए regular exercise और lifestyle वा खान पान में बदलाव करके blood sugar level को नियंत्रण में किया जा सकता है यदि किसी व्यक्ति का blood sugar level 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को diabetes की समस्या है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में step glue GM1 टैबलेट की वज़़ से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में step glue GM1 टैबलेट की वज़़ से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे दस्त होना, उल्ती आना या उल्ती आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूप कम लगना, मुँ के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी side effects step glue GM1 टैबलेट की वज़़ से हो सकते हैं इसके अलावा step glue GM1 टैबलेट की वज़़ से शरीर का blood sugar level बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है अब हम discuss करेंगे की step glue GM1 टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है step glue GM1 टैबलेट को सुबह breakfast के समय खाना खाते समय बीच में लेना recommended होता है या step glue GM1 टैबलेट को खाना शुरू करने से तुरन पहले लेना recommended होता है आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में step glue GM1 टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला देते है step glue GM1 टैबलेट को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए step glue GM1 टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में blood sugar के level की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है इसलिए आपको step glue GM1 टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की step glue GM1 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको step glue GM1 टैबलेट के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए चिंता वतनाव से बचना चाहिए परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए टाइप 1 डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर step glue GM1 टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको step glue GM1 टैबलेट को लेने के बाद खाने को skip नहीं करना चाहिए और आपको step glue GM1 टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए pregnant महिलाओं में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए step glue GM1 टैबलेट का सेवन करना recommended नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सबस्क्राइब कर लेना और अगर आपका step glue GM1 टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं